हालो फ्रेंट्स मैं हूँ आपको दोस्ट पल्टाम मेना और आप देख रहे हैं इंदिडिक चैनल जिसका नाम है हिंदी मास्टर माइन फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम वीजूल बेसिक 6.0 में सिंपल इंट्रेस्ट काउंट करने वाला केलकुलेटर बनाने वाले हैं तो चलिए हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ चलते हैं सबसे पहले यहाँ पर मैंने वीजूल ब कर रखा है उसके बाद में तीन डेबल्स ले रखी है जिसका पहले का नाम है अमाउंट दूसरे में मैंने केप्शन रेट कर रखा है और तीसरे का केप्शन येर कर रखा है फिर उसके बाद में मैंने तीन जो है टेक्स बॉक्स लिए हुए है इनको मैंने क्लियर कर रखा ह ठीक है उसके बाद में मैंने यहाँ पर दो command button लिये हुए है एक command button का नाम ok यानि कि caption ok कर रखा है और दूसरे का clear कर रखा है उसके बाद में मैंने यहाँ पर एक और level ली है जिसका caption मैंने simple interest कर रखा है उसके बाद में यहाँ पर यह एक और text box है जिसका मैंने color किसी type का कर दिया है ठीक है और जो background form का background color है वो भी मैंने background color से यहाँ पर change कर रखा है आप भी कर सकते हैं तो इस type से मैंने form की design create कर रखी है अब उसके बाद में मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर इसकी coding सबस् simple interest को count करने का calculator बना पाया है तो friends चलिए यहाँ पर जो मैंने coding कर रखी है उसके बारे मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा समझा देता हूँ यह देखे मैंने यहाँ पर जो है चार variable declare कर रखे है variable declare करने का जो visual basic में formula है वो है dim लिख करके उसके बाद में variable का name लिखी है उसके as और उसका type लिख दीजिए type month love, integer, single, long या फिर float जिस भी type का आपको variable बनाना है वो variable का type यहाँ पर लिख देते हैं तो इस type से हम variable declare करते हैं इस type से मैंने 4 variable declare कर रखे हैं पहले का नाम am यानिके amount दे रखा है जो कि इस text box के लिए है दूसरा है r यानिके rate जो कि इस box के लिए है तीसरा है yr यानिके year जो कि इस box years के लिए है और चोता variable जो मैंने declare कर रखा है वो si है जो कि हमने इस वाले के लिए declare करा है ठीक है अब उसके बाद में मैंने यहाँ पर इसको value देने के लिए यहाँ पर इसमें value डालने के लिए यहाँ पर यह command लगा रखे हैं यहाँ पर आर यानिके rate वाले variable में वो value यहाँ पर इसके अंदर send करवा रखे है। जो value यहाँ पर rate वाले box में rate वाले text box में जो value को ibaई यूजर डालेगा वो इस आर वाले के अंदर r value के अंदर चल जाएगा r variable के अंदर वो value चली जाएगी इस type से हमने text 3 में जो text पढ़ा हूआ उसके value year वाले variable में बेच रखे हैं ऐसे करके हमने इसकी इन में values input करवा रखे हैं उसके बाद में हमने यहाँ पर SI का जो simple interest का formula होता है जो कि आपने मेत में पढ़ा होगा वो formula हमने लगा करके यहाँ पर SI के अंदर जो कि हमने SI नाम का एक variable declare करा था simple interest उसके अंदर हमने पर कैसे कर रखा है देखिए SI simple interest equal amount into rate into year divide by 100 यानि कि amount rate और year तीनों into हो रहे हैं उसके बाद में 100 से इसको भाग लगा रखा है तो उसके बाद में हमें SI प्राप्त हो जाएगा यानि कि SI के अंदर जो value आएगी वो हमारा simple interest हो जाएगा अब इस value को हमें देखना है तो इस value क देखने के लिए हमने यहाँ पर text box 4 जो यह लिया हुआ है इसके अंदर वो value send करवा रखिए तो इस type से हमने इसके coding कर रखिए उसके बाद में यहाँ पर clear button की coding में आपको बता देता हूँ यह coding तो मैंने आपको ok button की बताई है अब हम यहाँ पर clear button की coding देख लेते हैं चारों को clear करवार रखा है ताकि जो user है वो जैसे ही उसको बारबार इसको clear करने की बारबार वो इस पर आकर के सको clear करें उसके वजाए जैसे ही वो clear button पर Klik करेगा तो यह तीनो000 box और उसके साथ यह वो खाली हो जाएगा यह clear हो जाएगा तो इस type से में इसके coding कर रखि तो चलिए फ्रेंज अब हम देख लेते हैं कि हमारा जो प्रोग्राम है वो वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो यह देखिए मैं इसके प्ले बटन पर क्लिक करता हूं तो हमारा जो प्रोग्राम है वो रन हो चुका है अब यहां पर हम देख लेते हैं कि प्रोग्राम सही से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है यह पहले हम चेक करते हैं तो यहाँ पर 100 का हम चेक करते हैं और रेट हम यहाँ पर 2% की रेट लगा देते हैं और 1 साल का चेक कर लेते हैं इससे हमें डाइक पता चलता है कि 100 रुपे का 1 साल का 2% की ब्याद से हमें 2 रुपे ही इसके बाद में आप जितना ब्याज लगाना चाहे वो लगा दिया यहाँ पर और जितने साल का लगाना चाहे वो यहाँ पर लगा दिया और ओके तो यह देखिए हमारा जो वेल्यू है वो यहाँ पर इस टाइप से में शो हो रही है तो मतलब कि हमारा जो प्रोग्राम है वो सही से work कर रहा है अब यहाँ पर clear पर कि भी हमने coding की थी तो उसका भी मैं आपको बता देता हूँ यह देखे जैसे मैंने clear पर click किया तो जितने भी box है वो सारे clear हो चुके है आपको बार बार इनको आखर के मिटाने की जरुद नहीं पड़ेगी तो इस type से friends हमारा program जो है आज का वो complete हो चुका है I hope आपको यह video पसंद आया होगा अगर friends आपको यह program चाहिए तो मैं इस program का जो link है download link है वो मैं आपको थोड़े time में provide करवा दूँगा आप वहाँ से आसने से इसको download कर पाएंगे ठीक है और इसको download करने के वज़ाए friends आप इस video को समझ के इसको देख के और अखुद बनाये तो वो ज़्यादा बेटर है आपको ज़्यादा याद रहेगा और friends लास्ट में मैं यह कहूँगा कि अगर आपको यह video पसंद आया हो तो please like कीजेगा comment कीजेगा और अपने friends के ताज इसको जैरू शेयर कीजेगा और अगर आपने बिदा के इंडिविक चनल सब्सकाइब नहीं क्या है तो please आप इसको सब्सकाइब कर लीजिए और सब्सकाइब करने के साथ आप पास में जो बेल का एकन बना हुआ है आपको उस पर भी क्लिक करना है उस पर क्लिक करने से आपको जो मेरे निव वीडियो से उसकी इंफॉर्मिशन काफी जल्ली मिल जाएगी और आप निव वीडियो से अपडेट रहेंगे तो ठीक है friends Thank you, thank you for watching मिलते हैं next वीडियो में